Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ये ऐसा प्रोडक्ट जो हर किचन में होना चाहिए, एक हैंड ब्लेंडर और चॉपर है। ये देखिए, इसके साथ ये सारे अटैचमेंट मिले हुए हैं। ये एक ग्लास है, इसमें हम कोई भी चीज़ स्मूदी वगैरह बना सकते हैं। और ये चॉपर है, चॉपर का जार है, इसमें ये ब्लेड अलग हो जाता है, ये ब्लेड इसके साथ मिला हुआ है। और ये हैंड ब्लेंडर मिला हुआ है इसके साथ, इसकी इस तरह से ब्लेड है। और ये मेन मोटर है। इस मेन मोटर में दो बटन दिए हुए हैं, अप एंड डाउन वाले, एक हाई स्पीड एक लो स्पीड के लिए। चलिए देखते हैं हम इसको कैसे हम यूज करते हैं। मेन मोटर में मैं पहले चॉपर का जो ढक्कन है उसको मैं अटैच कर लेती हूँ और इसमें ये ब्लेड लगा लेती हूँ इसका। और मैं सबसे पहले ये गाजर है, गाजर को मैंने बारीक बारीक काट के रखा हुआ है। गाजर को काटने के बाद मैं इसको सीधा चॉपर में चॉप कर लूँगी। मैं कद्दूकस नहीं करती हूँ इसमें। और बहुत सारे काम हैं जो किचन में अब मेरे बहुत इजी हो गए हैं। जो मैं मिक्सर का इतना बड़ा जार वगैरह गंदा हो जाता था, अब ये सारे काम बहुत ही इजी हो गए हैं। और कद्दूकस वाला काम तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। मैं सारा जो भी कद्दूकस वाला काम है मैं इसी चॉपर में इसको चॉप करके अच्छे से यूज़ कर लेती हूँ। देखिए, ये गाजर को ये अप एंड डाउन वाला जो स्विच है इसको दबाएंगे। ये देखिए गाजर कितनी हार्ड है, फिर भी इजीली ये इसको अच्छे से चॉप कर रहा है। और मोटी और बारीक जितना आपको काटना है आप काट सकते हैं, लेकिन मैं मेरे को बारीक चाहिए तो मैंने इसको काफ़ी बारीक काट लिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से हो जाता है ये हलवे के लिए तैयार गाजर बिल्कुल। देखिए, और इसी तरह मैं मूली को भी कर लेती हूँ, क्योंकि विंटर में जैसे मूली वगैरह के पराठे बनाने होते हैं तो मूली को भी मैं कद्दूकस करती हूँ। करने के बजाय मैं चॉपर में ही चॉप कर लेती हूँ। इस तरह से बारीक इसका पानी निकाल के पराठे तैयार कर लेते हैं। और ये चॉपर के बहुत ही यूज हैं, जैसे सुबह के टाइम पे हमें जल्दीबाजी में कुछ बनाना है। ये प्याज है, प्याज के दो हिस्से कर दिए हैं मैंने, प्याज थोड़ा हार्ड होता है इसलिए, और तड़के के लिए डायरेक्ट हम प्याज इसी में ही चॉप कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल अच्छे से जल्दी से हो जाता है ये। जब तक हमारा कढ़ाई में तेल गर्म होता है तब तक यहाँ पे प्याज चॉप हो जाता है। ये देखिए मुझे इतना ही मोटा चाहिए और इससे भी हम पतला भी काट सकते हैं इसको। जितना हम ज़्यादा चलाएंगे उतना पतला होता चला जाएगा, लेकिन मुझे थोड़ा सा मोटा ही काटना था प्याज।
और किचन में काफ़ी बहुत ही हेल्पफुल प्रोडक्ट लगा मुझे ये। ये देखिए प्याज काफ़ी अच्छे से हो गया और ब्लेड लगा लेती हूँ दोबारा मैं। और ये जो मैंने रखे हुए हैं मिर्च और लहसुन, अदरक और ये टमाटर रखे हुए हैं। टमाटर छोटे हैं इसलिए मैंने काटे नहीं है, इनको मैं डायरेक्ट ही डाल लेती हूँ और इजीली ये कट कर लेगा इनको। ये देखिए मैं दिखाऊंगी आपको तिरछा करके इसको, जार को। देखिए बहुत ही कम समय में अच्छे से चॉप चॉपिंग हो जाती है इसमें। ये देखिए काफ़ी अच्छे से हो गई है। और मान लो हमें कुछ ग्रेवी वगैरह बनानी है जैसे, तो उसमें भी अब हैंड blender का काम मैं बताती हूँ कैसे यूज करना है, मैं कैसे यूज करती हूँ इसको। ये हैंड blender को मैं इसमें अटैच कर लूँगी मेन मोटर में। और जैसे मुझे पालक पनीर बनाना है तो पालक पनीर को मैंने पालक को मैंने उबाला हुआ है कुकर में, तो इसको मुझे मिक्सर के बड़े जार में डालने की कोई सिरदर्दी नहीं है। सीधा मैं कुकर के अंदर ही इसको हैंड blender से फेंट लूँगी। देखिए कितना बिल्कुल महीन पिस गया है, ये देखिए बिल्कुल बहुत ही अच्छा हो जाता है। और जैसे जैसे हमें मक्खन निकालना है, जिस बर्तन में मैंने मलाई इकट्ठी की है, मुझे कोई बर्तन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, इसी बर्तन में मैं मलाई भी निकाल लूँगी। ये देखिए मैं इस तरह से इसमें ही इसको चला लूँगी हैंड blender को और मलाई वगैरह बना लूँगी। मलाई है, मैंगो शेक है, कोल्ड कॉफ़ी है और कुछ भी जो हम लोग हम लोग पहले अलग से जार लेके इतना सारा बखेड़ा करते थे, ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही कम बर्तन हम इस हैंड blender chopper में यूज करके अपना समय भी बचा सकते हैं और बर्तनों का इतना सारा जो ढेर लग जाता था वो अब नहीं लगता है। और मेरा ये देखिए इसी में मलाई तैयार, मक्खन तैयार हो जाएगा और अलग से कुछ भी झमेला नहीं है बर्तनों का। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इसमें मक्खन तैयार होने लगा। तो थोड़ा पानी डाल दूँगी मैं इसमें। और आप देख रहे होंगे मैंने मलाई वाले बर्तन में जिसमें मैंने मलाई इकट्ठा की थी उसी में मैंने इसको चलाया और ये देखिए ये अलग हो चुकी है, मक्खन बन चुका है। ये देखिए बिल्कुल अच्छा मक्खन तैयार हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ा ही पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा, अगर आपको ये प्रोडक्ट पसंद आए तो किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा। ये देखिए मैंने मक्खन बिल्कुल रेडी कर लिया है। वीडियो देखने के लिए फिर एक बार धन्यवाद आपका।